नमस्कार साथियों, आप लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और इन सभी क्लासों में हम लोग विस्तार से बात कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि और भी अगर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग जिसमें आपके इतिहास से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उनके लिए भी ये क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और एक काम आप लोग कर सकते हैं, आप लोग अब जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा और उनके बाद इन क्लासों को देखिएगा, तो मुझे लगता है कि और बेहतर आप लोगों को समझ में आएगा। और आपने देखा होगा कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में जो भारत की आज़ादी रही है, जो स्वतंत्रता आंदोलन रहे हैं, इनमें विभिन्न वर्गों की भूमिका क्या रही है उस पर विस्तार से चर्चा की हुई थी। आज हमें स्वतंत्रता आंदोलन में विभिन्न जो हमारे देश के दल रहे हैं उनकी क्या भूमिका रही है उस पर बात करनी है। और आप सभी लोग देखते हैं कई राजनीतिक पार्टियां आजकल की बोल देती हैं कि इस दल का कोई योगदान नहीं है देश की आज़ादी में। आप देखिए वो किसी और दल के नाम लेते रहते हैं और इस तरह का आरोप प्रत्यारोप चलता रहता है। तो हम लोग देखेंगे आखिर कौन-कौन से दल ने हमारे देश की जो आज़ादी की लड़ाई रही है उसमें भाग लिया है। ठीक है, तो इसमें हम लोग सबसे पहले आप देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें, जो आप सभी जानते हैं कि सबसे बड़ा दल, और जो आगे चल के आप देखिएगा एक राजनीतिक पार्टी भी है। कांग्रेस समाजवादी दल के बारे में भी बात करेंगे हम लोग, जस्टिस पार्टी के बारे में भी बात करेंगे, ऑल इंडिया फार्वर्ड ब्लॉक पर भी हम लोग बात करेंगे, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का क्या योगदान रहा है उन्हें भी देखेंगे, मुस्लिम लीग का जो सबसे ज़्यादा आप देखिए विवादास्पद है उस पर भी बात करेंगे, स्वराज पार्टी की का योगदान क्या रहा है देश की लड़ाई में उस पर भी बात करेंगे। और इससे पहले कि हम लोग बात शुरू करें, आप लोगों को एक और जानकारी दे देते हैं कि जो आपका UPSC और स्टेट PCS, स्टेट PCS कहना का मतलब होता है सिविल सर्विस, सिविल सर्विस की तरह हर स्टेट में उनके यहाँ PCS का एग्जाम होता है। चाहे आप यूपी PCS की बात कर लीजिए, बिहार PCS, छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र, और आप देखिए चाहे mppsc की बात कर लीजिए, उत्तराखंड PCS की बात कर लीजिए, तो इनका जो प्रीलिम्स का सिलेबस है उन सबको ध्यान में रखते हुए ये कवर की जा रही क्लासें। और इसके लिए आप देखिए कि एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से।
इसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी, एक एक चैप्टर आपको मिल जाएगा क्रम से, चाहे वो प्राचीन भारत का हो, मध्यकालीन भारत का हो, अब आधुनिक भारत पर हम लोग बात कर रहे हैं, आने वाले समय में संविधान पर बात करेंगे, भूगोल पर बात करेंगे, हम लोग अर्थव्यवस्था पर बात करेंगे, विज्ञान पर बात करेंगे, तो सभी क्लासें आपको यहाँ मिल जाएंगी, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। अब चलते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में बात करते हैं। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भारत का सबसे प्राचीन राजनीतिक दल है। और शुरुआत में आप देखेंगे कि इस की स्थापना एक संस्थान के रूप में, ऑर्गेनाइजेशन के रूप में देश की लड़ाई के लिए स्थापना की गई थी। और आप देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 में बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के भवन में की गई थी। अब आप देखिए वनडे एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ लेगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी, कहाँ की गई थी, किस कॉलेज में भवन में की गई थी? तो आप देखिए 28 दिसंबर 1885 में की गई थी बंबई में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के भवन में। यह अखिल भारतीय स्तर पर राष्ट्रवाद की पहली सुनियोजित अभिव्यक्ति थी और इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम और प्रथम अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। ये इनके संस्थापक का नाम भी याद रखिएगा, अध्यक्ष का नाम भी आप लोग याद रखिएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में कुल बहत्तर सदस्य थे पहली बार जब इसकी स्थापना हुई, जिसमें आप देखेंगे दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, दिनशा दिनशा एल जी वाचा, काशीराम तेलंग, बी राघवाचार्य, एन जी चंदावरकर और एस सुब्रमण्यम आपको देखने को मिलेंगे। और इसी सम्मेलन में दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रख दिया गया था। पहले आप लोग भारतीय राष्ट्रीय संघ के नाम से इसे जानते थे। भारतीय राष्ट्रीय संघ कांग्रेस की पूर्वगामी संस्था की स्थापना का विचार सबसे पहले आप देखेंगे लॉर्ड डफरेन के दिमाग में आया था। किसके? लॉर्ड डफरेन, डफरेन के दिमाग में। और कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने हिस्सा नहीं लिया था, ठीक है। और इसके उद्देश्य की अगर हम लोग बात करें तो देश हित की दिशा में प्रयत्नशील भारतीयों में परस्पर संपर्क और मित्रता को प्रोत्साहन देना इसका उद्देश्य था। देश के अंदर धर्म, वंश एवं प्रांत संबंधी विवादों को खत्म कर राष्ट्रीय एकता की भावना को प्रोत्साहित प्रोत्साहित करना। इससे पहले आप देखिए अपने अपने उनके हित थे, कोई संगठन अगर था भी तो उसका अलग ही उद्देश्य था। और लेकिन आप देखिए जब राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है तो सभी दल आप देखिए उसके नीचे आ गए, सभी जाति के लोग, धर्म के लोग, महिला हो, पुरुष हो, छात्र हो, सभी ने अपना योगदान देना शुरू किया।
और शिक्षित वर्ग की पूर्ण सहमति से महत्वपूर्ण एवं आवश्यक सामाजिक विषयों पर विचार विमर्श करना, यह निश्चित करना कि आने वाले वर्षों में भारतीय जन कल्याण के लिए किस दिशा में किस आधार पर कार्य किया जाए। और कांग्रेस के ये उद्देश्य हो गए। और कांग्रेस के आरंभिक नेताओं का ब्रिटेन के सुधारवादी रेडिकल और उदारवादी लिबरल नेताओं पर पूरा विश्वास भी था। और इसीलिए आप देखें कि इसे कांग्रेस की संस्था, कांग्रेस को अंग्रेजों की संस्था कहा जाता था शुरुआत में। भारतीय कांग्रेस के संस्थापक भी एक अंग्रेज थे और जो पंद्रह वर्षों तक कांग्रेस के महासचिव भी रहे, ए ओ ह्यूम ब्रिटिश संस्कृति की ही देन थे। और इसलिए कांग्रेस का आरंभ से ही प्रयास रहा है कि ब्रिटेन के जनमत को प्रभावित करने वाले नेताओं में जना सदा संपर्क बनाए रखा जाए और ताकि भारतीय लोगों के हित के लिए अपेक्षित सुधार कर उन्हें उनकी राजनीतिक अधिकार अधिकार आप देखें कि एक तरह से मिलें। और मदन मोहन मालवीय ने अपने पहले भाषण में, जो कि उन्नीस अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में हुए दूसरे कांग्रेस अधिवेशन में दिया था, प्रतिनिधिक संस्थाओं के बिना अंग्रेजों से भला क्या होगा। और प्रतिनिधिक संस्थान ब्रिटेन का उतना ही अनिवार्य अंग है जितना कि उसकी भाषा और साहित्य। और कांग्रेस का चौथा अधिवेशन इलाहाबाद में जॉर्ज यूल की अध्यक्षता में हुआ था। और आप सभी जानते हैं पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे जॉर्ज यूल, और जिसमें मांग की गई थी कि एक संसदीय समिति की नियुक्ति की जाए जो कांग्रेस की अठारह सौ अंठावन की उद्घोषणा को लागू करने और राजनीतिक सुधार स्वीकार करने की मांगों पर विचार करे। जो आप देखिए अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो उद्घोषणा की थी ना अठारह सौ अंठावन की, उसी की बात हो रही है। यह निर्णय भी किया गया कि संसद के सदस्य ब्रेडला से अनुरोध किया जाए कि वह इसके लिए उन्हें अपना समर्थन भी दें। चार्ल्स बेडेला ने अठारह सौ नवासी में बंबई कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया था और सर विलियम वेडरबर्न को अध्यक्ष चुना था इसमें। और इस अधिवेशन में बेडला को एक मान पत्र भेंट किया गया था और जिसे सर विलियम वेडरबर्न ने पढ़ा था। और इस संकल्प से पता चलता है कि समिति कांग्रेस के पांचवें अधिवेशन ने से पहले भी कार्यरत रही होगी और बीसवीं शताब्दी के दूसरे दशक तक कार्यरत रही, जब तक कि महात्मा गांधी लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में कलकत्ता में 1920 के विशेष अधिवेशन में अपना असहयोग आंदोलन का संकल्प पारित करवाने में सफल नहीं हो गए। और यह समिति इतनी सशक्त होती चली गई कि दादा भाई नौरोजी ने 1906 में कलकत्ता में होने वाले अपने अध्यक्षीय भाषण में इस तथ्य का उल्लेख भी किया था। तो ऐसी भी बात है। अब बात करते हैं कांग्रेस समाजवादी दल की, क्या क्या योगदान रहा है देश की आज़ादी में, इस लड़ाई में। तो आप देखेंगे कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना 1934 में आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और अशोक मेहता के प्रयत्नों से की गई थी। तो इसका भी एक सामान्य जानकारी भी रखिएगा, इसके संस्थापक सदस्य कौन कौन से थे।
कब इसकी स्थापना की गई थी। और इस दल का प्रथम सम्मेलन आप देखेंगे 1934 में पटना में हुआ था। इस पार्टी की स्थापना का उद्देश्य देश की आर्थिक विकास की प्रक्रिया राज्य द्वारा नियोजित और नियंत्रित हो, राजाओं और जमींदारों का उन्मूलन बगैर मुआवजे की मुआवजे की किया जाए। जुलाई 1931 में बिहार में समाजी समाजवादी दल की स्थापना जयप्रकाश नारायण, फूलन प्रसाद वर्मा और आप देखेंगे कुछ अन्य लोगों ने मिलकर लोगों ने मिलकर की थी। और आप देखेंगे मिलकर की थी 1933 में पंजाब में भी एक समाजवादी दल का गठन हुआ था। समाजवादी ही क्यों, पुस्तक की रचना जयप्रकाश नारायण ने और समाजवादी और राष्ट्रीय आंदोलन पुस्तक की रचना आचार्य नरेंद्र देव ने की थी। एक किताबें भी याद रखिएगा, उनके लेखक भी याद रखिएगा। भारतीय समाजवादी नेता प्रथम महायुद्ध के बाद से ही समाजवाद का प्रचार कर रहे थे, परंतु सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 से 33 की असफलता और सन उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक संकट के समय पूंजीवादी देशों की दुर्गति और आप देखें इन देशों में फासिज्म की विजय और दूसरी ओर सोवियत देश की आर्थिक संकट से मुक्ति और उसकी सफलता, इन सब कारणों से अनेक राष्ट्रभक्त समाजवाद की ओर आकर्षित हुए और इनमें जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, मीनू मसानी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, कमला देवी चट्टोपाध्याय, यूसुफ मेहर अली, अच्युत पटवर्धन, अशोक मेहता, ये सभी शामिल थे। और इनका उद्देश्य भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मंच द्वारा समाजवादी ढंग से स्वराज प्राप्ति और उसके बाद उसके बाद समाजवाद की स्थापना करना करनी थी। और भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद कांग्रेस राष्ट्रीय शक्तियों का संयोजन मोर्चा, संयुक्त मोर्चा न रहकर एक राजनीतिक दल बन गई। और आप देखेंगे कि अन्य स्वायत्त और संगठित दलों को कांग्रेस से निकलना पड़ा। इनमें आप देखेंगे कांग्रेस समाजवादी दल भी था और उसने कांग्रेस शब्द को अपने नाम से हटा दिया और बाद में आचार्य कृपलानी द्वारा संगठित कृषक मजदूर प्रजा पार्टी इसमें मिल गई। इसका नाम प्रजा सोशलिस्ट पार्टी हो गया था। परंतु डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के नेतृत्व में समाजवादी दल का एक अंग इससे अलग हो गया और उसने एक समाजवादी पार्टी बना ली थी। और इस प्रजा, इस समय प्रजा सोशलिस्ट और सोशलिस्ट पार्टी से मिलकर संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी बनाई गई और संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के बनारसी अधिवेशन 1965 में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी से अलग होकर पुनः अपना स्वतंत्र अस्तित्व कायम कर लिया। और उसी समय अशोक मेहता के नेतृत्व में कुछ प्रजा सोशलिस्ट कार्यकर्ता कांग्रेस में भी शामिल हो गए थे। और आप देखिए हमारे देश में कई राजनीतिक पार्टी हुए हैं। राम मनोहर लोहिया, आप सभी जानते हैं कि समाजवादी पार्टी है जो अभी अखिलेश यादव, मुलायम सिंह यादव की पार्टी, वो उनकी विचारधारा की बात करती है। जयप्रकाश नारायण तो आप लोगों ने सुना होगा। इंदिरा गांधी 1975 से 77 के बीच राष्ट्रीय आपातकाल लगा। उसी समय आप देखिए कि जेपी आंदोलन हुआ, उसके बाद कांग्रेस को बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा। लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, इस तरह के तमाम नेता उस आंदोलन से निकले हुए थे।
जस्टिस पार्टी की बात कर लेते हैं। यह बीसवीं सदी के आरंभ में उभरने वाली एक जाति आधारित आंदोलन को संचालित करने के लिए निर्मित संगठन थी और मद्रास में 1915 में 16 में के आसपास मझोली जातियों की ओर से C N Mudaliar, T N Nair और पी त्यागराज चिट्टी ने जस्टिस आंदोलन की स्थापना की थी। और इन मझोली जातियों में तमिल बल्लाल, मुदालियार, चिट्टियार प्रमुख थे और इनके साथ ही इसमें तेलुगु रेड्डी, कम्मा, बलीचा नायडू और मलयाली नायर भी आप देखेंगे शामिल थे। अनेक भूस्वामी और समृद्ध व्यापारी थे जिन्हें शिक्षा, सेना और राजनीति के क्षेत्र में ब्राह्मणों के वर्चस्व देखकर ईर्ष्या होती थी, वो भी इस पार्टी में शामिल थे। और जस्टिस पार्टी को राजभक्ति के बदले में अपने सदस्यों के लिए नई नौकरियाँ और नई गतिविधियों में अधिक प्रतिनिधित्व की आशा थी। और जस्टिस पार्टी के नेता रामास्वामी पेरियार ने स्वतंत्रता दिवस को शोक दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया था। उन्होंने ब्रितानियों के बांटो और राज करो, बांटो और राज करो की जो नीति रही है ना अंग्रेजों के द्वारा कि फूट डालो एक तरह से, समझ रहे हैं आप लोग, बांटो राज करो की नीति के अंतर्गत प्रचारित आर्य द्रविड़ सिद्धांत पर आधारित उत्तर भारत उत्तर भारत और ब्राह्मण विरोध का आंदोलन खड़ा किया था और हिंदू देवी देवताओं का सार्वजनिक अपमान किया था। पेरियार की पत्नी मनिया माई ने रामलीलाओं के मंचन की निंदा करते हुए चेन्नई में रावण लीला का आयोजन किया था। और आज भी आप लोग देखते हैं जाति आधारित पार्टियाँ की गठन होती है ना, उसी तरह से। रामास्वामी पेरियार यदि दक्षिण भारत को शेष भारत से अलग कर एक स्वतंत्र द्रविड़ स्थान की कल्पना करते थे और यहाँ के कम्युनिस्ट भी भारत को एक एकीकृत भारत के रूप में नहीं देखते थे और उनके चिंतन में भारत सोलह राष्ट्रों का समूह था और अंग्रेजों के जाने के बाद उसे उतने ही हिस्सों में खंडित हो जाना चाहिए। आप सभी जानते हैं कि पाँच सौ पैंसठ के करीब रियासतें थी और अलग अलग होती तो आज सोचिए कि आज हमारे देश एक ना होता, पाँच सौ पैंसठ देश होते। आप सोचिए भारत में आप एक राज्य से दूसरे राज्य जा रहे होते तो कितने देशों की यात्रा कर लेते, समझ सकते थे। और इसे एक बनाए रखने में, एक करने में आप देखते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल का योगदान रहा है। इसलिए दोनों ने ही जिन्ना के पाकिस्तान सपने को साकार करने के लिए पूरा सहयोग भी दिया था। यदि पेरियार ने हर तरह से अंग्रेजों की साम्राज्यवादी सत्ता के पक्ष में उठाई तो कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्टों ने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में ब्रितानी हुकूमत का साथ दिया था अंग्रेजों का। प्रथम विश्व युद्ध के समय मद्रास में एनी बेसेंट की थियोसोफिकल सोसाइटी ने होम रूल आंदोलन आरंभ किया और मांग की कि युद्ध के बाद भारतीयों के लिए स्वशासन का प्रावधान किया जाए और इससे अंग्रेजों की में स्वाभाविक चिंता हुई और इसकी काट के लिए और उनके आशीर्वाद से साउथ इंडियन लिबरल फ्रंट की स्थापना हुई, जिसका नाम बदलकर आप देखें 1917 में जस्टिस पार्टी रखा गया था। और जस्टिस पार्टी ने कांग्रेस आंदोलन को ब्राह्मणवादी आंदोलन कहकर लांछित किया था। और आप देखिए अंग्रेजों को इससे फायदा भी हो रहा था कि कम से कम हमारे ही देश में इस तरह की दो पार्टियाँ देखने को मिलेंगी जो एक एक उनका सपोर्ट कर रहा है, एक उनका विरोध कर रहा है।
और भारत में अंग्रेजों को का राज सदा के लिए बना रहे और इसकी पुरजोर कोशिश की। और जैसे पार्टी के इस राष्ट्र विरोधी चिंतन में तत्कालीन ईसाई मिशनरियों की बहुत बड़ी भूमिका थी। अगड़ी जातियों खासकर ब्राह्मणों को मतांतरित करने में विफल रही। ईसाई मिशनरियों ने दक्षिण में गैर ब्राह्मणों के माध्यम से अपना उल्लू साधना चाहा। पेरियार का self respect movement, justice party और बाद में इन दोनों के विलय से खड़ा डीके मूवमेंट, द्रविड़ कड़गम चर्च और ब्रितानी साम्राज्य का संकर नस्ल था ये। और पेरियार सभी तरह की सामाजिक बुराइयों के लिए उत्तर भारत ब्राह्मणों, हिंदी वेद, पुराण, धर्मशास्त्र को ही दोषी मानते थे। सामाजिक न्याय और वर्ण व्यवस्था के विरोध का नाम के नाम पर पेरियार ने स्वाधीनता आंदोलन का विरोध और देश के शहीदों का अपमान भी किया। उन्होंने अंग्रेजी साम्राज्य को पुष्ट करने के उद्देश्य से समाज को खंडित करने का काम भी किया और अपने इस लक्ष्य की पूर्ति के लिए उन्होंने सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रस्ताव भी रखा और जिसे कांग्रेस गांधी ने नकार दिया था। उन्नीस सौ सैंतीस में हिंदी के खिलाफ आंदोलन छेड़ने के उपरांत अक्टूबर 1938 को सलेम में आयोजित एक जनसभा को संबोधित करते हुए पेरियार ने कहा था कि तमिलों की आज़ादी की रक्षा करने का श्रेष्ठ मार्ग शेष भारत से अलग होने के लिए संघर्ष करना है। और दिसंबर 1944 में कानपुर में एक सभा को संबोधित करते हुए पेरियार ने उत्तर भारत में गैर ब्राह्मणों से अपने हिंदू पहचान छोड़कर खुद को द्रविड़ घोषित करने का आह्वान किया था। तो ये जस्टिस पार्टी देख रहे हैं आप लोग। अब बात आती है ऑल इंडिया फार्वर्ड ब्लॉक की, इसका क्या योगदान रहा है, इसने क्या किया? तो आप देखेंगे कि ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक भारत का एक राष्ट्रवादी राजनीतिक दल था और इस दल की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में हुई थी और नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इस दल की स्थापना की थी। सन उन्नीस सौ उनतालीस के प्रारंभ में यह स्पष्ट हो गया था कि हिटलर के यूरोप विजय के स्वप्न के कारण विश्व महायुद्ध की संभावना निकट आती जा रही थी। और त्रिपुरा अधिवेशन में अपने अध्यक्षीय भाषण में सुभाष चंद्र बोस ने बड़ी दूरदर्शिता के साथ घोषित किया कि यूरोप में शीघ्र ही साम्राज्यवादी युद्ध आरंभ हो जाएगा और इस अवसर पर अंग्रेजों को छह माह माह का अल्टीमेटम दे देना चाहिए। और उनके इस प्रस्ताव का वर्किंग कमेटी के सदस्यों ने विरोध किया था और सुभाष बाबू ने अनुभव किया कि प्रतिकूल परिस्थितियों के कारण उनका कांग्रेस अध्यक्ष के पद पर रहना बेमतलब है। और आप सभी जानते हैं कि गांधी जी इस समय विरोध भी कर रहे थे इनका। अतएव उन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस को जनता की स्वतंत्र होने की इच्छा, लोकतंत्र और क्रांति का प्रतीक बनाने के लिए उन्होंने मई उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस के भीतर ही फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की घोषणा कर दी। और फॉरवर्ड ब्लॉक के प्रथम अखिल भारतीय अधिवेशन मुंबई में पूर्ण स्वतंत्रता और तत्पश्चात तत्पश्चात समाजवादी राज्य की स्थापना का उद्देश्य स्वीकार किया इन्होंने। और ब्रिटिश भारत और स्वदेशी राज्यों में साम्राज्यवादी विरोधी संघर्ष छेड़ने के लिए देशव्यापी स्तर तक तैयारियां करने का प्रस्ताव भी स्वीकृत हुआ और जिससे कि विश्व की परिस्थितियों और संकट का लाभ उठाकर अंग्रेजों से सत्ता छीन ली जाए। सितंबर उन्नीस सौ सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में हिटलर के पोलैंड पर आक्रमण और फ्रांस तथा ब्रिटेन द्वारा जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा से सारी यूरोप में यूरोप में युद्ध की ज्वाला भड़क उठी और गवर्नर जनरल लॉर्ड लिनलिथगो ने एक अध्यादेश जारी कर भारत को युद्धरत देश घोषित कर दिया। यानी कि हमारा इस युद्ध से, द्वितीय विश्व युद्ध से कोई मतलब ही नहीं था, फिर भी हमें शामिल कर लिया गया उसमें। और देश को उनके नेताओं और केंद्रीय और प्रांतीय विधायकों से औपचारिक परामर्श के बिना ही साम्राज्यवादी युद्ध में झोंक दिया। हम लोगों से कोई परामर्श ही नहीं लिया गया, सलाह ही नहीं ली गई। और अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में सभी कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया गुस्सा में आकर, नाराजगी में। और कांग्रेस नेतृत्व में ने संघर्ष की कार्रवाई को और आगे नहीं बढ़ाया। उन्नीस सौ उनतालीस में के अक्टूबर में ही नेताजी ने नागपुर में साम्राज्यवादी विरोधी सम्मेलन आयोजित किए और जिसमें उन्होंने कांग्रेस और संपूर्ण राष्ट्र को साम्राज्य विरोधी शक्तियों के संगठन और समाजवादियों के अस्तित्व के उन्मूलन के संकल्प का स्मरण दिलाया। मार्च 1940 में फॉरवर्ड ब्लॉक ने रामगढ़ में समझौता विरोधी सम्मेलन किया और उसमें तय किया गया कि 6 अप्रैल को राष्ट्रीय सप्ताह के प्रथम दिन जलियांवाला बाग जो हुआ था ना, आप लोग देखेंगे, शहीदों की स्मृति में निश्चित युद्ध प्रयासों और अंग्रेजी साम्राज्यवाद के कुटिल रूप के विरुद्ध देशव्यापी सत्याग्रह छेड़ देना दिया जाना चाहिए। और अप्रैल 1940 में फॉरवर्ड ब्लॉक ने जनता से साम्राज्यवादी युद्ध से असहयोग करने और अंग्रेजी राज्य को कायम रखने के लिए भारत के साधनों के शोषण के विरोध विरोध की अपील करते हुए राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह छेड़ दिया। और दल के नागपुर अधिवेशन 1940 में सुभाष बाबू ने पुनः पुनः आप देखेंगे रामगढ़ प्रतिज्ञा पर बल दिया और संघर्ष की तीव्रता के संदर्भ में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका स्पष्ट हुई। नागपुर में ही निश्चित किया गया कि फॉरवर्ड ब्लॉक भविष्य में मात्र एक मंच न रहकर एक दल के रूप में कार्य करेगा और ब्लॉक ने दल के रूप में कार्य करने के लिए तय किया गया कि वह बहुसंख्यक सदस्यता के सहित कांग्रेस के भीतर ही कार्य करेगा। ब्लॉक का उद्देश्य शीघ्र शीघ्र भारतीय जनता के सहयोग से राजनीतिक सत्ता पर अधिकार और समाजवादी आधार पर भारत की अर्थव्यवस्था का पुनर्निर्माण घोषित किया जाए गया। और नागपुर अधिवेशन के तुरंत बाद सुभाष चंद्र बोस जुलाई में गिरफ्तार कर लिए गए और दिसंबर उनके आमरण अनशन के कारण उन्हें रिहा कर दी किया गया, छोड़ा गया। और उसी समय गांधी जी ने भी सुभाष चंद्र सुभाष और फॉरवर्ड ब्लॉक के आह्वान पर जनता की अनुक्रिया देखकर अपने विचारों में परिवर्तन किया और अक्टूबर 1940 में उन्होंने व्यक्तिगत सत्याग्रह का नारा बुलंद किया। और व्यक्तिगत सत्याग्रहियों की को जो शपथ लेनी पड़ती थी वह आसान अंशतः ब्लॉक की रामगढ़ घोषणा से मिलती जुलती थी। और जनवरी 1941 में सुभाष चंद्र बोस पुलिस और खुफिया विभाग की बड़ी निगरानी के बावजूद अचानक कलकत्ता स्थित अपने निवास स्थान से निकल गए थे। और जून 1942 में फॉरवर्ड ब्लॉक अवैध संगठन घोषित कर दिया गया अंग्रेजों के द्वारा। युद्ध के पश्चात फॉरवर्ड ब्लॉक ने अपनी बिखरी हुई शक्तियों के एकत्रित करने का प्रयास किया, किंतु दल के भीतर मतभेद पनपने के कारण दो गुटों में आप देखेंगे कि विभाजित हो गए, सुभाषवादी फॉरवर्ड ब्लॉक और मार्क्सवादी फॉरवर्ड ब्लॉक। गुटबंदी के पूर्व फॉरवर्ड ब्लॉक ने भारत विभाजन का तीव्र विरोध भी किया था। भारत विभाजन को ब्लॉक ने अंग्रेजों का भारत और पाकिस्तान को सदा के लिए शक्तिहीन कर देने वाला षड्यंत्र बताया था। तो आप याद रखिए, फॉरवर्ड ब्लॉक ने जो भारत से अलग हो रहा था ना पाकिस्तान, उसका विरोध किया था, यह भी याद रखिएगा। अब बात आती है किसकी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की। तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 26 दिसंबर 1925 को कानपुर में की गई और 1920 में मानवेंद्र नाथ राय उनके कुछ अन्य सहयोगियों ने साम्यवादी दल बनाने की घोषणा की थी और एस पी घाटे इस दल के महामंत्री नियुक्त किए गए थे। एम एन राय की सलाह से कम्युनिस्ट पार्टी को कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की शाखा मान लिया गया था और 1928 में कम्युनिस्ट इंटरनेशनल ने ही भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की कार्यप्रणाली निश्चित की थी। और शुरुआती दौर में पार्टी की जड़ें मजबूत करने की कोशिश में एम एन राय ने देश के दूसरे हिस्सों में सक्रिय कम्युनिस्ट समूहों से संपर्क किया और देश के कई शहरों में छोटे छोटे कम्युनिस्ट समूह थे, लेकिन ये सभी भाकपा का अंग नहीं बने। और 1920 से 1930 के दशक के दौरान पार्टी का संगठन कमजोर हालत में रहा और भाकपा के औपचारिक रूप से गठन होने से पहले ही अंग्रेजों ने कई सक्रिय कम्युनिस्टों के खिलाफ कानपुर बोल्शेविक षड्यंत्र के अंतर्गत मुकदमा दायर कर दिया था और M N Roy, S D Dange सहित कई कम्युनिस्टों पर राजद्रोह के आरोप लगाए गए और इससे कम्युनिस्टों चर्चित हो गए और पहली बार भारत में आम लोगों को इनके बारे में पता चला। और 20 मार्च उन्नीस सौ उनतीस को भाकपा से जुड़े बहुत से महत्वपूर्ण नेताओं को मेरठ षड्यंत्र केस में भी गिरफ्तार कर लिया गया था। नतीजे के तौर पर पार्टी नेतृत्वहीन हो गई थी। और आज भी आप लोग हम कम्युनिस्ट पार्टियों को देखते हैं ना हमारे देश में। 1933 में प्रमुख नेताओं के मेरठ षड्यंत्र केस से रिहा होने के बाद पार्टी का पुनर्गठन किया गया और इसमें केंद्रीय समिति बनी और 1934 में इसे कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की भारत के रूप में स्वीकार किया गया। 1934 में कांग्रेस के भीतर वामपंथी रुझान रखने वाले नेताओं ने Congress Socialist Party सीएसपी का गठन किया और इसके गठन के समय भाकपा के नेताओं ने इसे सामाजिक फांसीवाद का संज्ञा दी थी। लेकिन कॉमिंटर्न द्वारा उपनिवेशों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जैसे दलों के प्रति दृष्टिकोण बदलने से भाकपा के कांग्रेस के प्रति दृष्टिकोण में भी बदलाव आया। अब भाकपा कांग्रेस की राजनीति को प्रगतिशील मानने लगी थी और इसके सदस्यों ने कांग्रेस की वामपंथी धारा यानी कि सीएसपी की सदस्यता ग्रहण की और 1936 से 1937 के दौरान सोशलिस्टों और कम्युनिस्टों के बीच में आपसी सहयोग काफी बढ़ा और जनवरी 1936 में सीएसपी की दूसरी कांग्रेस में यह थीसिस थीसिस स्वीकार की गई कि मार्क्सवाद लेनिनवाद के आधार पर एक संयुक्त भारतीय सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की आवश्यकता है। और इसी तरह सीएसपी की तीसरी कांग्रेस के बाद बनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी समिति में कई कम्युनिस्टों को शामिल किया गया। फिर आप देखेंगे 1940 में कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन में भाकपा ने प्रोलिटेरियन पथ शीर्षक से एक दस्तावेज जारी किया और इसमें युद्ध के कारण औपनिवेशिक राज्यों की कमजोर हालत का हवाला देते हुए उसके खिलाफ सशक्त आंदोलन छेड़ने की बात की और भाकपा की एकतरफा घोषणा से नाराज होकर सीएसपी ने कम्युनिस्ट सदस्यों को अपनी पार्टी से बाहर कर दिया। और इस बीच द्वितीय विश्व युद्ध में सोवियत यूनियन और ब्रिटेन के संबंधों के अच्छे होने के कारण जुलाई 1942 में इस पर लगी पाबंदी हटा दी गई और इसने कांग्रेस की उपनिवेशवाद विरोधी रणनीति का विरोध भी शुरू कर दिया। और इसने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की आलोचना की और सुभाष चंद्र बोस की तीखी निंदा भी की थी। और इस दौर में दौर में भाकपा की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि यह भी रही कि उसने कांग्रेस के मजदूर संगठन All India Trade Union Congress पर अपना वर्चस्व कायम कर लिया था। और खासकर आप देखिए जो मजदूर थे, किसान थे, वो आप देखिए कम्युनिस्टों की तरफ काफ़ी एक तरह से रोक रखते थे अपना, क्योंकि ये देखिए कम्युनिस्ट उन्हीं की बात करते हैं, अभी भी आप देखते हैं उन्हीं की बात करते हैं। भाकपा ने 1946 में हुए प्रांतीय चुनाव में भागीदारी की, लेकिन इसे पूरे देश के 1585 प्रांतीय विधानसभाओं की सीटों में से कुल आठ सीटें सीटों पर जीत मिली। और अपने गठन के बाद से देश की आज़ादी तक भाकपा की राजनीति में कई उतार चढ़ाव आए और इसने एक समय कांग्रेस और महात्मा गांधी की को प्रतिक्रियावादी की संज्ञा दी थी, फिर उनके साथ मिलकर काम भी किया और दोबारा उनसे अलग होकर उनकी राजनीति का विरोध भी किया। यह विरोध इस सीमा तक पहुंच गया था कि उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में के समय ब्रिटिश शासन का समर्थन कर डाला था। और इसके पीछे एक मुख्य वजह कह लीजिए, कारण कह लीजिए, क्या था? कारण आप देखेंगे यह था कि भाकपा की राजनीति में भारतीय परिस्थितियों को कम अहमियत दी जाती थी और अधिकांश मौकों पर कम्युनिस्ट इंटरनेशनल या सोवियत यूनियन के निर्देशों ने पार्टी की रणनीति तय करने का काम किया। इसी कारण कई बार इसकी रणनीतियां उल्टी दिशा में आगे बढ़ी और इन गड़बड़ियों के बावजूद कांग्रेस के मजदूर संगठन और देश के कुछ भागों में इसकी स्थिति काफ़ी मजबूत हो गई थी। बंगाल में हुए तेभागा आंदोलन, आंध्र प्रदेश में हुए तेलंगाना आंदोलन ने भी कम्युनिस्टों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और 1946 में हुए तेभागा आंदोलन में बंगाल के जोतदारों ने इस बात के लिए संघर्ष किया कि उनके पास अपनी खेती के उत्पाद का दो तिहाई भाग होना चाहिए।
और तेलंगाना आंदोलन हैदराबाद रजवाड़े में हुआ था और यहाँ आंध्र महासभा के बैनर तले हैदराबाद के निजाम के खिलाफ पहले ही आंदोलन चल रहा था और आंध्र महासभा में कम्युनिस्टों की अच्छी खासी उपस्थिति थी और इन्होंने किसानों को निजाम और स्थानीय जमींदारों, जिन्हें देशमुख के नाम से जाना जाता था, के खिलाफ जागरूक बनाया था। नालगोंडा, वारंगल, खम्मम जिलों में किसानों ने कर्ज माफी, बंधुआ मजदूरी खत्म करने और भूमि पुनर्वितरण के लिए आंदोलन चलाया था। यह आंदोलन 1945 में शुरू हुआ था। 1946 आते आते इसने काफी जोर पकड़ लिया था। निजाम की सेनाओं और जमींदारों के लठैतों ने इनका क्रूरता से दमन भी किया था। आप सोचिए, अंग्रेज ही दमन नहीं कर रहे हैं, हमारे देश के जो नेता हैं, जमींदार हैं, वो भी कर रहे हैं। हजारों किसानों की हत्या कर दी गई थी, देख लीजिए, अपने ही देश के नागरिकों की। लेकिन किसानों के सशक्त दस्तों से जमकर इस दमन का मुकाबला किया था और इन दस्तों पर बहुत से गांवों पर नियंत्रण हो गया था। उन्होंने वहां की भूमि का सुधार नीतियों पर अमल किया था। 1948 तक उन्होंने 3000 गांवों की तकरीबन आप देखेंगे 16,000 वर्ग मील भूमि को मुक्त करा लिया था। उनके उसका गांव के लोगों के बीच वितरण कर दिया गया था। और सितंबर 1948 में भारतीय सेना के दखल से निजाम के शासन का अंत हो गया था। इसके बावजूद किसानों का विद्रोह जारी रहा और भारतीय सेना ने भी इसका हिंसक दमन किया था। भारत की आज़ादी के समय भारत समय आज़ादी और भारतीय राज्यों की प्रवृत्ति के बारे में भाकपा में गहन और रोचक विवाद विवाद हुआ और इसी कारण पार्टी ने संविधान सभा में भी भाग नहीं लिया था। जब भारत को आज़ादी मिली तो उस समय सीपीसी जोशी भाकपा के महासचिव थे और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सत्ता का हस्तांतरण वास्तविक है और नेहरू की सरकार से यह स्पष्ट संकेत मिलता है कि वह साम्राज्यवाद विरोधी ताकतों का प्रतिनिधित्व करती है और इसलिए उन्होंने आग्रह किया कि भाकपा को कांग्रेस के बारे में अपने विचारों का पुनः मूल्यांकन करना चाहिए। लेकिन पार्टी के भीतर ऐसे पर्याप्त समर्थन नहीं मिला और बीटी रणदिवे के नेतृत्व में एक खेमे ने यह तर्क दिया कि भारत में जन विद्रोह जोर पकड़ रहा है और इसलिए भाकपा लोकतांत्रिक और समाजवादी चरणों को मिलाकर पूरे राष्ट्र में मजदूर के मजदूरों के सशक्त संघर्ष द्वारा सत्ता पर कब्जा करने की कोशिश कर सकती है। ये आप देखिए कुछ यहाँ पॉइंट दिए गए हैं, इन्हें भी याद रखिए, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पेशावर षड्यंत्र केस 1922-23 की बात है, इससे संबंधित होने के कारण साम्यवादी दल के सदस्य काफी चर्चित रहे और इस केस से संबंधित मुकदमों के लिए कांग्रेस ने केंद्रीय सुरक्षा समिति का गठन किया था और इन मुकदमों की सुनवाई के लिए जवाहरलाल नेहरू, कैलाश कैलाशनाथ काटजू और डॉक्टर एफ एच अंसारी को प्रतिवादी की ओर से प्रस्तुत किया गया था। 1934 तक साम्यवादी दल ने अपने आंदोलनों के द्वारा भारत में काफी प्रसिद्धि भी प्राप्त की थी। जुलाई 1934 में ब्रिटिश भारत की सरकार ने इसके विस्तार को देखते हुए साम्यवादी दल का पर प्रतिबंध लगा दिया था और स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान Communist Party के नेता आंदोलन में कांग्रेसी नेताओं के साथ थे, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के समय इस दल के नेताओं ने अंग्रेजों का साथ दिया था। दिसंबर 1945 में कांग्रेस ने सभी साम्यवादी नेताओं को अपने दल से निकाल दिया था और जब भारत के संविधान को अंगीकार कर लिया गया तब इस दल ने इसे दासता का शोषण पत्र कहा था। अब बात आती है Muslim League की। तो Muslim League का मूल नाम अखिल भारतीय Muslim League था और यह राजनीतिक समूह था और आप सभी जानते हैं कि 1906 में इसे बनाया गया, जिसने ब्रिटिश भारत के विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस से निर्मित एक अलग मुस्लिम राष्ट्र के लिए आंदोलन चलाया। मुस्लिम नेताओं विशेषकर मोहम्मद अली जिन्ना ने इस बात का भय जताया कि स्वतंत्र होने के पर भारत में सिर्फ हिंदुओं का ही वर्चस्व रहेगा और इसलिए उन्होंने मुस्लिमों के लिए अलग से एक राष्ट्र की मांग को बार बार ठुकराया। अक्टूबर उन्नीस सौ छह को एच एस आगा खां के नेतृत्व में मुस्लिमों का एक दल वायसराय लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिला था। लेकिन आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि Muslim League के साथ देश का पूरा मुस्लिम समुदाय कभी नहीं रहा है, ठीक है। और ये जब चुनाव हुआ तब मालूम भी चल गया और आप देखिए कि जब देश का बंटवारा हुआ तब भी मालूम चल गया, ठीक है। और अलीगढ़ कांग्रेस के प्रिंसिपल आर्चबोल्ड इस प्रतिनिधि मंडल के जनक थे और इस प्रतिनिधि मंडल ने वायसराय से अनुरोध अनुरोध किया कि प्रांतीय, केंद्रीय और स्थानीय निर्वाचन हेतु मुस्लिमों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन की व्यवस्था की जाए। और इस शिष्टमंडल को भेजने के लिए पीछे अंग्रेज उच्च अधिकारियों का ही हाथ था। यहाँ भी फूट डालो राज करो की नीति वो अपना रहे थे। और आप देखें कि जिसका मिंटो ने इसकी मांगों का सम, पूर्ण समर्थन भी किया और जिसके फलस्वरूप मुस्लिम नेताओं ने ढाका के नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 को ढाका में Muslim League की स्थापना की। अंग्रेजों को तो आप देखिए एक तरह से बंटवारा करना ही था कि कोई तो आप देखिए इनका विरोध करे कांग्रेस का। और आप देखें कि सलीमुल्लाह खां Muslim League के संस्थापक व अध्यक्ष थे, जबकि प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता मुश्ताक हुसैन ने की थी। और इस संस्था का मुख्य उद्देश्य भारतीय मुस्लिमों में ब्रिटिश सरकार के प्रति भक्ति उत्पन्न करना था, भारतीय मुसलमानों के राजनीतिक व अन्य अधिकारों की रक्षा करना था। और Muslim League ने अपने अमृतसर के अधिवेशन में मुस्लिमों के पृथक निर्वाचन मंडल की मांग की, जो 1909 में मार्ले मिंटो सुधार के द्वारा मिल भी गई थी। और लीग ने 1916 के लखनऊ समझौते के आधार पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का समर्थन के करने के अतिरिक्त कभी भी भारतीय भारतीयों के राजनीतिक अधिकारों की मांग नहीं की इन्होंने, ठीक है। अब बात आती है स्वराज पार्टी की। तो स्वराज पार्टी ब्रिटिश भारत में स्वतंत्रता संग्राम के समय बना एक प्रमुख राजनीतिक दल था। इस दल ने भारतीयों के लिए अधिक से अधिक स्वशासन और राजनीतिक स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए कार्य किया। और सन 1922 में चौरी चौरा कांड हुआ और गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया, तो कुछ नेताओं ने इसके विरोध में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। और इन नेताओं का विचार था कि असहयोग आंदोलन को वापस नहीं लिया जाना चाहिए, और क्योंकि इस आंदोलन को आश्चर्यचकित करने वाली सफलता मिल रही थी और किस कुछ दिनों में यह आंदोलन अंग्रेजी राज की कमर तोड़ देता। और इसके पक्ष आप देखिए विपक्ष में भी कुछ शब्द कहे जाते हैं कि एक कारण रहा, आप देखिए कि लंबा समय हो चुका था, आप देखिए जो आंदोलनकारी थे वो थक भी चुके थे चोरी चोरा की ये, ये घटना भी हो गई थी। तो आप देखिए अंग्रेज भी दमन करते। तो बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट भी है, नेगेटिव पॉइंट भी हैं, आप सभी जानते हैं। एक सिक्के के जिस तरह से दो पहलू होते हैं ना, उसी तरह से यहाँ भी आप लोगों को कुछ पॉजिटिव पॉइंट देखने को मिलेंगे, नकारात्मक पॉइंट मिलेंगे। दिसंबर 1922 में चितरंजन दास, एनसी केलकर और मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी के नाम से दल की स्थापना की थी, जिसके अध्यक्ष चितरंजन दास बनाए गए थे। मोतीलाल मोतीलाल उसके सचिव बनाए गए थे। स्वराज पार्टी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के भीतर से शुरू किया गया था, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। स्वराज से मतलब राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर ऐसे रुझानों से है जिसने कौंसिल प्रवेश की राष्ट्रीय आंदोलन के एक हिस्से के रूप में वकालत की थी और इनका मानना था कि कांग्रेस को चुनाव लड़कर काउंसिल में जाना चाहिए और स्वशासन की शासन की गलत नीतियों का राजनीतिक तरीके से विरोध भी करना चाहिए। जबकि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस लेने के साथ ही कांग्रेस को काउंसिल में जाने से रोक दिया था। वो सिर्फ कांग्रेस की जन जागरण जागरण और सामाजिक आंदोलन से राष्ट्रवाद के उदय का साधन मानते थे, ये चुनाव में हिस्सा लेकर मानते थे। राजनीति में प्रवेश के पक्षधर स्वराजवादियों ने काउंसिलों में प्रवेश कर अंग्रेजी द्वैत शासन का विरोध किया और कुशासन को बेनकाब भी किया और मध्य प्रांत और बंगाल में चुनावों में सफलता भी प्राप्त हुई। वही कांग्रेस खादी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन से जुड़ी रही। हालांकि गांधी जी ने व्यक्तिगत रूप से कांग्रेस के नेताओं को चुनाव लड़ने की अनुमति दे दी, लेकिन सत्ता का हिस्सा बनने बनना उन्हें मंजूर नहीं था और उन्हें इस बात का पर भी आपत्ति थी कि स्वराज पार्टी वाली खादी और चरखे को चुनाव का प्रचार का हिस्सा ना बनाए। तो ये भी बात थी। 1924 के बेलगांव अधिवेशन में गांधी जी और मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के बीच समझौता हुआ था। बेलगांव का अधिवेशन आप देखते हैं 1924 में गांधी जी ने केवल एक बार अध्यक्षता की इसी अधिवेशन में, ठीक है। इस पार्टी का जीवन काल संक्षिप्त रहा है क्योंकि ये कांग्रेस से फूट और असंतोष से जन्मी थी। इसका मुख्य लक्ष्य काउंसिल में ब्रिटिश सरकार के जन विरोध की नीतियों का विरोध करना था और इनके पास शासन की कोई स्पष्ट नीति, लक्ष्य, उद्देश्य, कार्ययोजना व संविधान नहीं था। राष्ट्रीय मुद्दों पर इनकी समझ ना के बराबर थी और ना ही ये रचनात्मक कार्यों के द्वारा जनता को उद्वेलित कर पाए और इनके पास केंद्रीय सत्ता शक्ति को प्रभावित करने लायक सामर्थ्य नहीं था और ना ही अधिकार थे। सरकार इनकी सुनती नहीं थी और इनके पास इस्तीफे देकर दबाव का ही विकल्प था और जिससे सरकार को कोई फर्क भी नहीं पड़ता था। केवल असंतोष और विरोध के दम पर पार्टी का अस्तित्व बचाए रखना कठिन भी होता जा रहा था। और इस पार्टी के खत्म होने का दूसरा कारण यह भी था कि इस खेमे में उदारवादी लोग भी थे जो ब्रिटिश शासन का विरोध करना उचित नहीं मानते थे। उन्हें लगता था कि अंग्रेज अंग्रेजी सरकार का तीक्ष्ण विरोध करने के बजाय अपनी मांगें मनवाने के लिए सहयोगी रवैया अपनाया जाए। इस मुद्दे पर स्वराज पार्टी में दो खेमे बट गए और स्वराज पार्टी विभाजन और टूट से पथभ्रष्ट होती जा रही थी। और एक अन्य कारण यह भी था कि कुछ स्वराज पार्टीवादी राष्ट्रीय नेता चुनाव लड़कर मिलने वाले पद और सुविधाओं के लोभ में फंस गए थे और सरकार के साथ अनुक्रियावादी सहयोग के सिद्धांत का इन्होंने प्रतिपादन कर दिया। और इस पार्टी के पतन का एक अन्य कारण ये भी था, पार्टी शुरू से ही मोतीलाल नेहरू, चित्तरंजन दास पर केंद्रित रही। और चित्तरंजन दास की जून 1925 में मृत्यु के बाद पार्टी लगभग मृतप्राय हो गई। 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन आंदोलन का समर्थन करते हुए स्वराज पार्टी ने चुनाव नहीं लड़े और 1934 में मद्रास असेंबली में बहुमत न आने पर इस विकल्प यानी कि पार्टी का अस्तित्व नगण्य हो गया। तो इस तरह से आप देखिए देश की आज़ादी स्वतंत्रता आंदोलन में जिन दलों की भूमिका रही है उनके बारे में भी हम लोग बात कर चुके हैं, बड़े विस्तार से बात हो चुकी है। अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक्स जरूर पढ़िएगा, ठीक है। अगली क्लास में हम लोग जो भारत में, आधुनिक भारत में चर्चित व्यक्ति रहे हैं उन पर बात करेंगे, उनके बारे में जानेंगे हम लोग, ठीक है। आप लोग कुछ सलाह हो, सुझाव हो तो आप लोग सवाल हो तो आप लोग दे सकते हैं, नीचे बताइएगा ज़रूर, ठीक है।